सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आओ सीखें Hindi की कक्षा में हमारा आज का व्यंजन है व्यंजन श। व्यंजन श, व्यंजन श। श से षटकोण, श से षटकोण। तो बच्चों चलो व्यंजन श को लिखना सीखते हैं। शुरू करें। पेंसिल को बिंदु पर रखा, एक छोटी सीधी रेखा लगाई इस प्रकार से। अब इसको गोल घुमाते हुए ऊपर की तरफ ले गए इस प्रकार से, एक और सीधी रेखा लगाई इस प्रकार से और ऊपर एक शिरो रेखा लगाई इस प्रकार से। ये बन गया हमारा व्यंजन प। प से पतंग। अब जहाँ से हमने ये व्यंजन प बनाना शुरू किया था उस बिंदु पर पेंसिल को रखकर और इस बिंदु तक एक तिरछी रेखा लगाएंगे इस प्रकार से। ये बन गया हमारा व्यंजन श। पेंसिल को बिंदु पर रखा, सीधी रेखा लगा के गोल करते हुए ऊपर की तरफ ले गए, एक सीधी रेखा, ऊपर शिरो रेखा। अब इस बिंदु पर पेंसिल को रखकर एक तिरछी रेखा लगाई इस प्रकार से, व्यंजन श। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम बनाना सीख रहे हैं व्यंजन श। श, श से षटकोण। पेंसिल को बिंदु पर रखा और एक सीधी रेखा लगाई इस प्रकार से, गोल करते हुए ऊपर की तरफ ले गए इस प्रकार से और व्यंजन प बनाया इस प्रकार से। अब एक तिरछी रेखा लगाई इस प्रकार से। लेकिन ये हमारा व्यंजन श गलत है। क्यों गलत है बच्चों? क्योंकि जब हमने व्यंजन प बनाया और इसके अंदर तिरछी रेखा लगाई तो वो तिरछी रेखा उस बिंदु से लगेगी जहां से आपने व्यंजन प बनाना शुरू किया था। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप इस तिरछी रेखा को उल्टी दिशा में लगा देते हो तो व्यंजन श गलत हो जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, व्यंजन श बनाते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपको तिरछी रेखा कहाँ से और किस प्रकार से बनानी है। पेंसिल को बिंदु पर रखा, व्यंजन प बनाया, फिर इसके अंदर एक तिरछी रेखा बनाई इस प्रकार से। लेकिन ये हमारा व्यंजन श गलत है। क्यों गलत है बच्चों? क्योंकि जब आप व्यंजन प बनाओगे ना तो इसको गोलाई में ऊपर की तरफ से लेकर जाना है आपको। अगर आप गोलाई में ना ले जाकर आप इसको इस तरह से व्यंजन प बना दोगे तो आपका व्यंजन प और श दोनों ही गलत हो जाएंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, देखा आपने व्यंजन श हमने सुंदर सुंदर लिखावट के साथ कैसे लिखना सीखा। तो मेरे प्यारे बच्चों, अब आप सबकी बारी है सुंदर सुंदर व्यंजन श बनाकर हमें दिखाने की। दिखाओगे ना मेरे प्यारे बच्चों? धन्यवाद मेरे प्यारे बच्चों।